DCDB solar system में लगने वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है। ये कंपोनेंट्स कैसे काम करता है, इसका कनेक्शन कैसे होता है, इसके अंदर क्या-क्या चीज़ लगा होता है, आज के वीडियो में हम जानेंगे। साथ में हम ये भी जानेंगे कि ये DCDB किस प्राइस में मार्केट में अवेलेबल है, मतलब ये किस प्राइस में आपको आसानी से मिल जाएगा। इसका हम लोग प्राइस लिस्ट भी जानेंगे आज के वीडियो में। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। DCDB का फुल फॉर्म होता है direct current distribution box. Box जो डिस्ट्रीब्यूट करता है डीसी करंट को, इसलिए हमने नाम दिया Direct Current Distribution Box. ये डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स जो है Solar System में लगने वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है। इसका हम लोग यूज क्यों करते हैं, तो इसका यूज सेफ्टी के पर्पज से करते हैं। ये एक बॉक्स है जो सेफ्टी हमें प्रोवाइड करता है, और सेफ्टी किस चीज़ को प्रोवाइड करता है, हमें और हमारे इक्विपमेंट्स को, यानी हमारे प्रोडक्ट को जो Solar System में लगे होते हैं। और DCDB जो है ये लगे होते हैं सोलर पैनल और सोलर इन्वर्टर के बीच में। DCDB का Use हम लोग करते हैं प्रोटेक्शन के लिए। Solar System से मिलता है तो डीसी करंट है, और डीसी करंट कहाँ जाता है, बैटरी में। तो इस सारे डीसी करंट को कंट्रोल करने के लिए हमें एक बॉक्स लगाना होता है जिसका नाम है Direct Current Distribution Box, जिसे हम लोग DCDB भी बोलते हैं। DCDB के अंदर लगा होता है एसपीडी, जिसे हम लोग बोलते हैं सर्ज प्रोटेक्शन डिवाइस, और लगा होता है डीसी एमसीबी, और साथ में डीसी फ्यूज भी लगा होता है इस बॉक्स के अंदर। और ये DCDB प्रोटेक्शन देता है जो वो सोलर पैनल को, सोलर इन्वर्टर को और सोलर बैटरी को, और साथ में हमें भी प्रोटेक्शन देता है। तो इसलिए हमने DCDB का इंस्टॉलेशन करते हैं। तो चलिए हम देखते हैं DCDB का जो टू डी फिगर है, ये हम देख पा रहे हैं टू डी फिगर है। इसमें आप देख पा रहे होगे सोलर एसपीडी लगा है, सोलर एमसीबी लगा है, और साथ में इसमें फ्यूज भी लगता है। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे ग्लैंड लगा हुआ है। ये ग्लैंड देख रहे हो टू इनलेट और टू आउटलेट, मतलब दो इन और दो आउट का दिया गया है। जो चाहो उस तरह का इन और आउट वाला DCDB ले सकते हो। जो स्ट्रिंग वायर आते हैं सोलर पैनल से, सोलर एरे से, उस सारे एरे को एक साथ असेंबल करने के लिए जो बॉक्स लगा होता है उसे हम लोग एरे जंक्शन बॉक्स बोलते हैं, मतलब एजेबी बोलते हैं। और ये एजेबी जो है बहुत सारे DCDB में एक साथ लगा होता है, इसलिए एजेबी और DCDB दोनों को हम लोग एक चीज बोल सकते हैं। अब हम जान लेते हैं DCDB जो है ये माइनस टेन डिग्री से सिक्सटी डिग्री सेल्सियस तक ये काम कर सकता है। और इसका जो बॉक्स होता है I P sixty six rated है, मतलब ये बॉक्स फुल्ली डस्ट प्रूफ है, इसके अंदर गंदगी अंदर नहीं जा सकता है। और DCDB का जो इनलेट और आउटलेट, मतलब इनपुट और आउटपुट जो वायर होता है वो वन इन और वन आउट होता है, या फिर टू इन टू आउट वाला होता है। तो जैसे आप चाहो वैसे आप ले सकते हो। इसमें एक स्विच लगा होता है जिसे हम लोग ऑन ऑफ कर सकते हैं। साथ में एक स्विचिंग के, के लिए एमसीबी भी लगा होता है, मतलब एमसीबी हालांकि वो अलग काम करता है, स्विच के तरह भी यूज कर सकते हैं डीसी का।
तो दो तरह का स्विच लगा होता है DCDB में, और एमसीबी का आपको आप पता ही है कि डीसी एमसीबी अलग आता है और एसी एमसीबी अलग आता है। जो डीसी एमसीबी आता है स्पेशली हम लोग सोलर के सेक्टर में यूज करते हैं सोलर के लिए। हालांकि इसका मैं अलग से एक वीडियो बनाया हूँ एम डीसी एमसीबी के बारे में, मैं दिखाया भी हूँ कि वो किस तरह काम करता है। डीसी एमसीबी की जगह अगर एसी एमसीबी लगा दें और एसी की जगह अगर डीसी लगा दें तो क्या फ़र्क आता है, इसका मैं स्पेशली एक वीडियो बनाया हूँ और मैं प्रैक्टिकल करके भी दिखाया हूँ कि क्या फॉल्ट आता है, क्या सही है और क्या गलत है। आपको सजेशन में मिल जाएगा वीडियो के एंड में, आप जरूर देखना उस वीडियो को। और इस बॉक्स के अंदर लगा होता है सर्ज प्रोटेक्शन के लिए लगा होता है एसपीडी, जिसे लोग बोलते हैं सर्ज प्रोटेक्शन डिवाइस। और ये जो एसपीडी लगा होता है टाइप टू का लगा होता है। DCDB का जो फ्रंट फेस होता है जो वो ट्रांसपेरेंट ग्लास का बना होता है, मतलब इसके अंदर हम लोग आर पार आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं अब इसका प्राइस लिस्ट। जो एक किलोवाट का जो आप Solar System लोगे DCDB वाला, तो उसका जो प्राइस पड़ेगा, बड़े कंपनी का अगर आप DCDB लोगे तो उसका प्राइस आपको लगभग पैंतालीस सौ रुपये पड़ेंगे एक किलोवाट का। और दस किलोवाट का जो पड़ेगा वो साढ़े आठ हज़ार रुपये पड़े जाएंगे आपको बड़े कंपनी का। देख पाएंगे एक किलोवाट का जो सिंगल फेज में DCDB अगर लेते हो तो कुछ छोटे मोटे कंपनी का जो DCDB आता है उसका अगर लोगे तो आपको छब्बीस सौ रुपये में मिल जाएंगे। और यही अगर DCDB अगर बड़े कंपनी का लोगे, मतलब बहुत नामी कंपनी का लोगे, बड़े ब्रांड का लोगे, तो लगभग आपको पैंतालीस सौ रुपये में मिलेंगे। जो टू किलोवाट सिंगल फेज में जो आएगा DCDB उसका प्राइस होगा छब्बीस सौ रुपये। तीन किलोवाट तक लगभग सेम है, यहाँ देख पा रहे हो पैंतालीस सौ रुपये तीन किलोवाट। अब पाँच किलोवाट में अगर सिंगल फेज में लेंगे तो उसका मिनिमम जो प्राइस होगा, मतलब छोटे ब्रांड का जो प्राइस होगा वो पैंतीस सौ रुपये में आपको मिल जाएंगे। अगर बड़े ब्रांड में चले जाओगे आप तो फिर सेवेंटी फाइव हंड्रेड में आपको मिलेगा। वैसे ही अगर फाइव किलोवाट में थ्री फेज में जाओगे, सेम है दोनों का, चाहे आप थ्री फेज वाला लो या फिर सिंगल फेज वाला लो। लेकिन दस किलोवाट का अगर लेते हो थ्री फेज में तो उसका जो छोटे ब्रांड का जो कॉस्ट आएगा वो पैंतालीस सौ रुपये, और बड़े ब्रांड में अगर जाओगे तो वो पिचासी सौ रुपये आपको पड़ जाएंगे। तो ये था प्राइस लिस्ट एक किलोवाट से लेकर दस किलोवाट तक का DCDB का। अब हम देख लेते हैं इसका लुक। कुछ इस तरह का आपको DCDB box दिखेगा, या इसमें आप देख पाओगे लगा हुआ है एसपीडी, एमसीबी स्विचिंग के लिए देखो यहाँ पे लगा हुआ है, तो DC SPD, DC fuse, साथ में डीसी एमसीबी भी लगा हुआ है। तो आज के वीडियो में हमने देखा DCDB के बारे में, साथ में जाना उसका प्राइस लिस्ट भी। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।